नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। और आज मैं बनाने जा रही हूँ Ambade ki chatney. अम्बाड़े का साग भी बोल सकते हैं, Ambade ki chatney भी बोल सकते हैं। ये साग अक्सर यहाँ नहीं मिलता है, ये बंगाली कल्चर में या नहीं तो साउथ इंडियन कल्चर में बहुत ज़्यादा यूज किए जाते हैं। अगर आप सब्जी वाले को बोलेंगे तो वो ज़रूर आपको ला के दे देगा, क्योंकि ये जो साग है ना वो हमेशा नहीं बिकता है। तो इसके साग जो होते हैं देखिए कुछ इस तरीके से होते हैं, हरे हरे एकदम थोड़े खड़ा से पत्ते होते हैं और लाल रंग की डंटी होती है, हल्की सी रेड होती है। और इसके पत्ते जो होते हैं ना थोड़े से खुरदुरे खुरदरे होते हैं। पर इसकी चटनी बना के आप खाएंगे या साग की तरह बना के खाएंगे, ये बहुत ही चटपटा होता है, बहुत ही यमी मतलब चीज़ है। इसकी रेसिपी ज़रूर आप लोग ट्राई करना। मैं ये डालने वाली नहीं थी, पर मैंने कहा चलो मैं बना रही हूँ तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी आप लोगों के साथ, क्योंकि ये बहुत अलग तरह की सब्जी है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है सरसों का तेल, साथ में डाला है मतलब पाँच से सात आप समझ लिए जो लहसुन की कलियाँ होती है ना उसको मैंने कूट के डाला है। और जब वो बिल्कुल ही रेड हो जाए तब इसमें हम डालेंगे अदरक, वो भी कूट के। उसके बाद इसमें डालेंगे हरी मिर्च, वो भी कूट के। तो सारी चीज़ें मैंने कूट के ही डाली है। इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। लहसुन को हमने जला लिया क्योंकि इसमें लहसुन का स्वाद बहुत अच्छा आता है। और दोस्तों एक बात बताऊं, ये साग इतनी जल्दी बन जाता है ना कि मैं जो टाइम आपको बता रही हूँ बनाने में वो उतना भी नहीं लगता, मुश्किल से दो से तीन मिनट लगता है और ये गल जाता है। इसको आप चटनी की तरह ही यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और साग की तरह भी कर सकते हैं। और ये बनते बनते ही एकदम गल जाता है। आप तेज़ आंच पे इसको बनाएं और थोड़ी देर में ये साग गल जाएगा, बहुत कम गल के हो जाएगा। इसलिए कम से कम दो लच्छे लें क्योंकि ये बहुत कम मात्रा में बनती है। तो ये जो साग है ना इसको आप क्या करें, जैसे सारी चीज़ें मैंने जला के डाली है तो चाहे इसको बनने के बाद आप इसको मिक्सी में, ग्राइंडर में थोड़ा सा इसको पीस लें, फाइन पेस्ट तैयार कर लें, या फिर जैसे मैं कढ़ाई में बना रही हूँ कुछ इस तरीके से इसको बनाएं। तो थोड़ा सा भून भान लीजिए और जो अदरक लहसुन वगैरह है ना अगर पीसेंगे तो सब उसी के अंदर मिक्स हो जाएगा। मैं थोड़ा अलग बता रही हूँ, लेकिन कुछ लोग और भी तरीके से बनाते हैं, मैं कुछ और तरीके से बना रही हूँ। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट कीजिएगा। और ये बहुत ही अनमोल सी चटनी है तो इसके लिए तो आपको एक लाइक बनता ही है। इसमें मैंने डाला नमक, बहुत स्वाद से डालना है, मतलब बहुत हल्के डालना है, थोड़ी सी हल्दी, और इसको ढक के रख देंगे। तो इसमें मैंने पहले ही हरी मिर्च डाली हुई है, इसलिए मैं इसके अंदर कोई भी और लाल मिर्च पाउडर वगैरह नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको पसंद हो तो आप लाल मिर्च को अलग से इसमें पेस्ट करके डाल सकते हैं। तो देखिए ये थोड़ी देर में ही थोड़ा सा ये एल्युमिनियम की कढ़ाई है ना तो ये जल गया है, पर जला नहीं है, मतलब हल्का सा ही पकड़ लेता है क्योंकि ये साग बिल्कुल ही लिसलिसापन होता है तो बहुत जल्दी कढ़ाई में चिपक जाता है।
तो इसे खूब अच्छे से आप फाइन पेस्ट तैयार कर लें, या फिर आप चाहें तो इसको मिक्सी में भी इसको पीस सकते हैं, तो उससे ये बिल्कुल ही पेस्ट की तरह बन जाता है। पर मुझे इतना पसंद नहीं है कि वो एकदम पेस्ट की तरह बन जाए, तो वो खाने में इतना मज़ा नहीं आता। कुछ इस तरीके से रफ़ होता है तो सही लगता है। और इसको आप रोटी पराठे नान के साथ खाइए या चावल में साइड में रख के खाइए, ये बहुत ही यमी बनता है। ये बन चुका है, ये देखिए कितनी जल्दी बन चुका है। तो ये बन गया और कुछ इस तरीके का इसका टेक्सचर दिखता है। अभी इसको और थोड़ा मिलाएंगे और उसके बाद अब इसको सर्व कर सकते हैं। तो देखिए, अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। चलिए अब मैं झटपट आपको एक दूसरी रेसिपी बता रही हूँ। ये रेसिपी है चौलाई के साग जो होते हैं ना, उसके डंठल की रेसिपी। तो साग दिखाया मैंने, और ये देखिए कुछ इस तरीके के लाल साग भी बोलते हैं इसको, पर पूरे लाल साग नहीं होता ये, लाल साग दूसरा होता है, ये चौलाई बोलते हैं इसको, हम लोगों में गेन्हारी बोलते हैं। इसके डंठल की सब्जी मैं बना रही हूँ आज, और आप लोग कहेंगे कि ये क्या-क्या बनाती रहती है, पर देखिए आप लोगों को ज़रूर ये पसंद आने, आने वाली है, क्योंकि हम लोग लाइफ में कितनी तरह के चीज़ें होती है जिनको हम फेंक देते हैं, लेकिन इसको फेंकिए नहीं, इसको, इसके डंठल को कुछ इस शेप में काट लीजिए, एकदम बीन्स की तरह, छोटे भी काट सकते हैं। और मैं इसे बनाऊंगी आलू के साथ। तो ये देखिए थोड़े मोटे वाले जो होते हैं ना, उसका मत लीजिएगा, क्योंकि वो एकदम कड़क होता है तो वो गलेगा नहीं, उसका नहीं कीजिए। और जो एकदम सॉफ्ट वाले होते हैं, ऐसे वाले, एकदम जैसे आप तोड़ेंगे ना तो फट से टूट जाएगा, वैसे वाले का बनाइए। और उसके छिलके भी उतारने का एक तरीका है, कुछ इस तरीके से बीच में तोड़िए और दोनों साइड से छिलका उतर जाएगा। तो ऐसे ही करके छिलका उतार लें, या अगर बहुत सॉफ्ट है तो नहीं भी उतारेंगे तो चलेगा। और उसमें हम, मैं डाल रही हूँ दो आलू, आप चाहें तो आलू की मात्रा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो एक किलो जो ये साग था, चौलाई का साग या गेन्हारी का साग, उसके डंठल हैं ये। अब मैं फिर से डाल रही हूँ सरसों का तेल, क्योंकि सरसों के तेल में ही हम बनाते हैं कोई भी सब्जी, ज़्यादातर मैं उसी में बनाती हूँ। इसमें थोड़ा सा तड़का डाल रहे हैं प्याज का, और प्याज को हल्का ब्राउन कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं हमें भूनना, लेकिन हल्का भूनना है। जीरे का तड़का डाला मैंने, और जीरा डालने के बाद प्याज डाल दिया। तो इसको हल्का सा हम ब्राउन कर लेंगे। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट और इसे भी हल्का सा भून लेंगे। तो ये अदरक लहसुन दोनों का ही पेस्ट है, मिक्स है, तो दोनों ही साथ में आप चाहें तो अलग से भी इसमें आप डाल सकते हैं। और फिर डाल देंगे आलू। तो पहले हम आलू को ही भून लेंगे, क्योंकि उसके जो डंडल होते हैं ना, वो बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और बहुत जल्दी गल जाते हैं। तो एक आपको एक न्यू रेसिपी मिली है तो प्लीज़ ज़रूर आप लोग ट्राई कीजिएगा। मैंने पहले भी ये रेसिपी बनाई हुई है, आप चाहें तो मेरे चैनल पे देख सकते हैं। और इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। आलू को थोड़ा सा पकाना है हमें, क्योंकि आलू सॉफ्ट जल्दी से नहीं होता है। इसमें अब हम डाल लेते हैं नमक।
और नमक आपको पता है स्वाद अनुसार ही डालना होता है। प्याज को मैंने आपने देखा बहुत ज़्यादा मैंने नहीं पकाया था, तो जैसे जैसे आलू पकेगा ना तो साथ में प्याज भी पकता चला जाएगा, हमें उतना ही पकाना है। और इसे ढक ढक के दो तीन बार में इस आलू को हमें पका लेना है। तो दोस्तों मैं नई नई रेसिपीज़ लाती रहती हूँ, आप लोगों को अगर अच्छा लगता हो मेरा चैनल तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा, ऑल पे क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पर मैं दो टमाटर डाल रही हूँ और दो टमाटर बिल्कुल पके हुए थे। अब इसको भी हम थोड़ा सा गला लेंगे। इसमें अब डालेंगे थोड़ा सा हल्दी और लाल मिर्च का पाउडर, और मैं डालूँगी थोड़ा सा आ, मैंने डाला है सब्जी मसाला, जो किचन किंग का सब्जी मसाला आता है ना वो डाला है। तो आप चाहें तो डालें या नहीं तो फिर आप थोड़ा सा कोई और भी मसाला आप डाल सकते हैं, आपकी मर्जी, जीरा पाउडर डाल दीजिए। मैंने यहाँ पे सब्जी मसाला डाला है। और बस इसको टमाटर को हमें सॉफ्ट करना है। तो आलू जब तक नहीं गलेगा तब तक टमाटर को नहीं डालना होता है। तो टमाटर डालने के बाद अब ये सब्जी कुछ इस रंग की दिख रही है। अब इसके अंदर हम डालेंगे जो हमने सब्जी के डंठल काट के रखे थे, वो मतलब चौलाई के जो डंठल काट के रखे थे ना उसको। अब इसको गलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, तो इसको हल्का सा भून के चलाएंगे पहले थोड़ी देर और उसके बाद थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। तो ये बहुत जल्दी बन जाता है। जैसे बीन्स बनाते हैं ना हम, आलू बीन्स, कुछ कुछ ऐसा ही आपकी ये सब्जी बनके तैयार होगी, पर कुछ स्वाद अलग होगा इसका। बीन्स का स्वाद अलग होता है, डंठल का स्वाद अलग होगा। तो कुछ इस तरीके से हम चला के थोड़ी देर के लिए ढक के इसको पकाएंगे और दो से तीन मिनट के बाद इसको खोल के देखेंगे तो ये डंठल तकरीबन गल चुका होता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको गलने में। इसलिए मैंने आज आपको दो तरह के साग जो आपने शायद कभी देखे हों, खाए हों और नहीं खाए हों तो प्लीज़ इसको ट्राई कीजिए। और इसमें हल्का सा पानी डालूंगी मैं अभी, क्योंकि ये ग्रेवी की तरह थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा और ग्रेवी की तरह थोड़ा बन जाएगा। तो हल्का सा पानी डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना। वो पानी को हमें सुखा देना है, जैसे मसाले भूनते भूनते हम पानी को सुखा लेते हैं ना, कुछ इस तरीके से। तो ये सब्ज़ी दो मिनट के बाद आप खोल के देखेंगे तो आपकी सब्ज़ी बिल्कुल तैयार होगी और इसे अब हम सर्व करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अब इसे सर्व करते हैं। इसे भी आप रोटी, नान, पराठे किसी भी, भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। चावल के साथ तो ये बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। मैं ज़्यादातर चावल खाती हूँ तो इसीलिए मैं आपको चावल बता देती हूँ। आप चाहें तो इसको रोटी के साथ भी खा सकते हैं, नान के साथ भी खा सकते हैं, पराठे के साथ भी खा सकते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से बन के तैयार होगी। और मिलते हैं फिर और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप लोग मेरे चैनल पे जाइए और वीडियोस देखिए और अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए।
और चलिए, ये चौलाई के डंठल की सब्ज़ी पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।